हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कौन है तुम अरे दोस्त कहा जा रहे हो मत जाओ मॉम अपने क्या कर दिया मेरे दोस्त को डरा दिया पिंकी बेटा कौन था ये मेरा दोस्त है कौन दोस्त पहले तो इसे कभी नहीं देखा नहीं नहीं दोस्ती हुई है नहीं दोस्ती कितने दिन उसे मॉम अब कितने सवाल करत क्योंकि बेटा मुझे फिक रहे है तुमारे कौन है ये दोस्त और इस तरह उड़की किसे किया मैं नहीं बताऊंगी अरे बोर देखो बोर देखो कितने मेरे चिडिया है बुद्धो चिडिया नहीं सुपर हिरो है अरे बच्छो शोर क्यों मचा रहे हो तुम लोग अरे बापप्रे यह कैसा हवाईजाज है अवाईजदने सुपर हिरो है वो क्या होता है वो जो फिल्मों में होते है रह जुआश्पर में लुठते होही है हाँ अरे बाप्रे हमने तेजा सुपर हिरो जिनकों कभी नहीं देना है हینıld़ै कि जिन्दगी क्या होती है यह अम इंसान कभी नहीं सबसकता। बार की लोगों को सर्फ हमारी चगाचॉन दिखाई देती है। अरी जो कभी कला कान नहीं बना। वो एक्टर के अंधेरे को कभी कैसे समझेगा जिनकी गेराईयों में उतर कर। हम सच्चाई के दो पलों ने देते हैं। आज का दिन फिर्म इंडस्टरी कभी नहीं भूले की। क्योंकि वो मौन कुमार जिसे सब पसंद करते हैं। वो मौन कुमार आज अपने हाथ से अपनी जिंदकी कटम करतेगा। सब कटम होजएगा। वो मौन तू तू बजगे। कोई बात ही। लगता है। जिंदगी हार के कुछ और पल तुझे देना चाहती है। हाह। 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 पिट पिट से बजगे। इस तीसरी बार में तेरा ही नाम निक है। तू लगा रहे है। सब्सक्राइब तू लग रहे है। सर में ठीक तो लग रही हो ना। अरे बहुत अच्छी लग रही हो। अपको तो पता है मोहन जी के घर आये। मैं तो उनकी स्कूल से बहुत बड़ी फैन हूँ। सब्सक्राइब। क्या किसे रुपाईगे तूने मोहर। फिकर मत कर! मौत आईगी! कोई दर्वाजा क्यों नहीं कोल रहा है? ओ सदूर आप गुड आप्टरूनूट कैसे आँ? दर्वाजा खोलने में तो वक्स के बड़ाया? तूर्वाज़ एक्चुली वाच्छरों में चला गया था अच्छा अच्छा यह यह? यही तो है वो! इससे इसे जगे और के हो सकती है! आये सारूपर योंगी आये मैं इस बाहर मेरा आखनी बाहर है क्योंकि इसमें सिरफ छे ही कानी है मोहन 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 अरे दर्वाज़ा कोलो मेरे यार बस संदू जी हमारा साथ यही दख था अगले जनम में फिर मुला का दवगी तब तक कलिए अलिदिधा क्या हुआ सर अरे मोहन अपने आपको बोली माल रा अरे मोहन सार अरे पॅप्य मत कंबॉग सार साथ साथ अरे आप का प्रीज साथ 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 प्रीज देजैंस साथ सच, सच, कैसे, कैसे? लेबॉरिट्री के आग में भले ही फिल्म के सारे प्रिंट जल गए हो एक प्रिंट बज गया मगर कैसे वह यह? एडिटर के हाथ डिस्क में मिठाई खाऊ या मरना कैसल! I'm happy! इसकार आएक मारी रियल हीरो! श्कार, थेंक यू मुबार्क थेंकियो, थेंकियो हाँ, सुनाली मैं प्रैस्वले सारे आचोगे हैं सारी तैयारिया हो गई है ओ, गुड, गुड, थेंकियो दोस्तों, मैं आप सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ इतने कम वक्त में आप सबने मेरे लिए और मेरी आने वाली फिल्म सुपर हीरो नंबर वन के लिए वक्त निकाला जैसा कि आप सब जानते हैं मेरे आने वाली फिल्म सुपर हीरो विद्दूत पर अधारीत है अब ज्यादा वक्त जायना करते हुए आप सब के मुराकात कराता हूँ अपने फिल्म के सुपर हीरो विद्धू से थेंक यू, थेंक यू इसका हाथ हिल रहे? वा संदू जी, आपका सुपर हीरो तो वाकई कमाल का है कितना खुपसूरट डिजाइन किया गया इसको अरे, यह क्या? यह चल भी रहा है? संदू जी, आप मजाग बहुत अच्छा कर लेते हैं इतना अच्छा पुतला बनवाया आपने लेकिन अब यह चलता कैसे, यह आपको पता नहीं देखो, मैं मजाग नहीं कर रहा मुझे नहीं बताता कि यह चलता भी है अपको संदू जी अभी तक उठें क्यों नहीं? संदू जी, संदू जी संदू जी, सांसे निचर रहे है, लगत्ते हैं, स्याडे के बुलाना होगा हलो, स्याडे? का दिमाग खराब है क्या? ते रहाद को फोन करते रहते हैं, बंदी करते तो यह फोन कैसे बसकता है? मेने तो बंद किया थे यह तो क्या नंबर में नहीं दिखा रहा? कौन फोन कर सकता है? हेलो? एक विशेज सुचना, हमें यह बताते हुए बहुत शोख हो रहा है कि आपके प्यारे दोस्त और फिल्म जगत के चाने माने प्रोडूसर डिरेक्टर संदु शशांक अब इस दुनिया में नहीं रहे हाँ? हेलो, कौन पकपास कर रहे? आपना सिफ संदु जी के दोस्त बल्कि बिजनस पार्टनर भी है इसलिए बहुत जल्दी आपको भी आपके पार्टनर के पास पहुंचा दिया जाएगा बहुत नांसेंस, मुझे ऐसा मजाग बिल्कुल पसंद नहीं है और आज की ताजा खबरों के लिए आप डीवी आउन करें न्यूस चैनल लगाया है, शुक्रान ली हेलो, हेलो, कॉन पोला है, हेलो मैं पकफास सिफ, संदु का फोन करता हूँ संदु का फोन क्यों नहीं लग रहा भारतिया फिल्म इंडस्री के मज़ूर प्रोडुसर डिरेक्टर, मिस्टर संदु शशांकी, उनहीं की फिल्म के सुपर हिरो ने फिल्म प्रमोशन इवेंट के दोरान हत्या कर दी, जिससे सुनकर पूरी फिल्म इंडस्री में तहलका मच गया लोगों में शोग की लहर फैल गई, इस सुपर हिरो के मुखोटे के पीछे चुपा खुनी कौन था, ये जानने में पूरी CID टीम चुटी हुई है शेरीर के कोई चोट, कोई सागम नहीं है संदू जी क्यों कोई बिमारी थी क्या? दिल की बिमारी या कोई और बिमारी? नहीं सर्फ, वो तो एकदम फिट थे, रोज कसरत करते थे, अपने खाने पीने का पूरा ख्याल रखते थे अप? सर्में उनकी सेकेटरी, सोना ली सर्केमरा की फुटिज तो बहुत ही चौका देने वाली है एक निर जी पुतले में जान आ गई और उसने किसी का खून कर दिया सर, हमारी भी यहां के फटी रह गई जब हमने संदू जी की मौत का नजारा देखा अगर यह खून है तो किसी इंसान नहीं किया होगा किसी निर्जी उपुतलेने नहीं अचा, संदू की मौत के बाद विबार गया यहां से? नहीं सर, हम सब यही पर है सब यही पर है और यह फिल्म का हीरो, मोहन यह आज यहां फंक्शन में नहीं है? सर, वो आने वाले थे पर पता नहीं क्यों नहीं आया पता नहीं क्यों? ऐसा क्या हो था? सर, शायर टेंशन और स्ट्रेस की वजह से दरवसल हमारे फिल्म के सारे प्रिंस जल गए थे बस एक प्रिंट बज गया था जिसके जरिये हम ये फिल्म रिलीज करने वालत है सर, कहीं सब के पीछे इस महान कुमार कहा तो नहीं है खोल सकता है एक फिल्म जो इतने मुश्किल से रिलीज होने वाली है और उसके प्रोडूसर की इस तरह से मौत हो जा है मतलब खुप सारी पब्लिसिटी महान से मिलना पड़ेगा यहां से कहीं दूर चाले जा वहाँ खुणने मुझे भी कहीं मह खुणी तो नहीं कौन है? CID सर, थैंक्यू सर सर आप आगे, मैं तो डरी क्या था ये समानबाम ये कहीं जा रहे हैं क्या सर मैं कैसी जगे जा रहा था जहां पर मैं सुरक्षित रहूं वह वह आपके दो संदू की मौत हो गई और आप यहां शेयर छोड़के भागने की तहरे में जुटे हुए कई संदू की मौत में आपका हाथ तो सर आप क्या बात कर रहे हैं वह मेरे भाई जैसा था नहीं मायरा तो किससे तर के बाग रहे हो सर उजी से जिसने संदू का खून किया उसका अगला शिकार मैं हूँ और ये बात तुमको किसे बता उससे मुझे खुद कही खुद कहा मतलब वह तुमसे मिलने आया था नहीं फोन पर कब करीबन दो घंटा पहले फोन देखा हुजरा तेक्यो इसमें तो कोई रेकॉर्ड नहीं है दो घंटे पहले कोई फोन नहीं आया था गुमना करने की कोशिश कर रहे हो क्या आप लोग तमीज से बात कीजिए हंदी फिल्मों का जाना माना हीरों में हम भे इस देश के जाने वाने हीरो हैं इसलिए अपनी ये हीरोगी अपने जेब में रखो हां और सच सच बताओ के माजरा क्या है सर मैं आपसे सच कह रहा हूँ फोन आये था लेकिन कोई नंबर नहीं था चल एक पल के लिए मान लेते हैं सर प्लीज मेरी मदद कीजी सब किसी पेश्चा के आपको कौन कर सकता ये संदू बहुती दर्यादेल इंसान था उसके किसे से क्या दुश्मन ही हो सते ये समझ में आ रहा है जब तक खूनी पकड़ानी जाता आप शेहर से बहाद जा सकते हम वो सब ठीक है लेकिन खूनी पकड़ा तो जाएगा ना पकड़ेंगे एक बार ये बता चल जाएगा कि खून हुआ कैसे है खूनी भी पकड़ा जाएगा अरेका रेडी? ये सर्ट अब देखना जब प्रद्यमन को पता चलेगा कि संदू साब की मौत कैसे हुई है आई टैनली वे एक दम अपका बखकर रह जाएगा वो इस देख साण के मेरे पास बखक भी है मेरा वक बरबाद मत कर ठीक ठीक बता कैसा हुआ है इसका खून देखा चलो तारेका शुडो करते आज ACP साहब और उनकी पूरी टीम को एक नया सीरियल दिखाते है हून की कसोटी सर उदल देखी हूं वह देखी अज़ोग्राफिक इमेज है संदू की हाँ और देखो उस इमेज में वो छोटे-छोटे सपेच सपेच से निशान निकाई दे रहे जोट-छोटे निशान माना है लेकिन वैसे है क्या सरी सचिन ये छोट ऐसे साधरन से दिखने वाले निशान इतने खतरनाथ है कि यही संदू जी की मौत का कारेंड बने है या संदू जी की मौत इन सफेद निशानों की वज़ासे हुई है जानते हो निशान किसकी वज़े से हुए छोटी-छोटी जहरीली सुयों के निशान है ये तु क्या खहर है सालू की यार हमने संदू की लाश को अच्छी तरह से चेक किया है अमें तो कुछ नहीं दिखाई पड़ा नहीं मानता हूँ आप लोगों ने लाश को अच्छी तरह से चेक किया होगा कसूर आपका नहीं है बस ये सुया इतनी छोटी और बारिक है कि अपना कोई निशान शरीर पर नहीं छोड़ती है और शरीर के अंदर पहुँच जाती है और इसलिए इन सुयों ने संदुजी के शरीर के एक बी टिशो को पंचर नहीं किया फिर भी उनके शरीर में घुज गए और इसलिए खून की एक बून भी वहाँ पर नहीं थी यह जहर है कौन सा सर उनके बस जैमी निजोलान नाम का जहर है बहुत खतरनाँ जैर है किसी ने बड़ी होशारी से इन छोटी-छोटी सुयों पर उजैर लगाया और किसी तरीके से इस सुयां इसके शरीर में पोंचा दी अगर सर यह सुयां संदुजी के शरीर में गई कैसे होंगे क्योंकि हमने जो फोटेज चेक किया था सुयां बाहर निकल गई थी संदु और मौन ने मिलकर एक स्टूडियो खरीदा किसी सुरज नाम के आदमे से उसी सुरज का छे महने पहले एक्सिडन्ट हुआ और वो मर गया और सर एक आदमी एक हफते पहले विद्यूत की कॉस्ट्यूम में सुरज की बेटी से मिलने है और जब सुरज की पत्ने ने उस आदमी को देखा तो या आदमी हवा में गायब हो गया उड़ गया है हाँ सर, सुसाइटी के वाच्चमैन और वहां के बच्चों का भी यही कहना है यह तो हमें उस अइनिमेशन स्टूडियो में जाकर ही पता लगाना पड़ेगा स्क्राइब हलो सर, मैं आपके कुछ मदद कर सकती हूँ जी हम लोग C.I.D. से हैं C.I.D.? अच्छे इस अइनिमेशन स्टूडियो के मैनेजर से मिलना हमें दिराज सर सर यह C.I.D. से हैं आपसे मिलना चाहते हैं C.I.D. से हैं जी कहिए सर क्या बात गिरज जी आप कब से काम कर रहें यहां पर इस्टूडियो में जब से संदु साब और महुन जी ने इस्टूडियो खरीदा था मुझे काम पर रख लिया था अच्छा तो फिर आप उनके बारे में भी जानते होंगे जिनसे स्टूडियो करी रा था इन दोनों ने सूरज, सूरज नाम था इस स्टूडियो के मालिका हाँ शायद सूरज यह था लिकिन सर उनके बारे में मैं को जादा ने जानता हूँ कोई तो ऐसा होगा जो सूरज के बारे में सब को जानता होगा हो सकता है कोई पुराना करमचारी वखेरा नहीं सर बात दर्सलिये है कि संदू साब में सभी पुराने करमचारी को काम से निकाल दिया था और सभी ने करमचारी को काम पे रखा था सर फिर तो इस बात को लेके करमचारियों में बहुत गुस्टा होगा कहीं उन में से तो कोई नहीं कर रहा है से इभी हो सकता अच्छा इप पुराने करमचारियों के रेकॉर्ड्स थो होंगे आपके पास उनका तेलिफोन नंबर, पता, नाम नहीं सर, रिकॉर्ड तो नहीं है हाँ सर, एक पुराना करमचारी है तो जो काफी पर फोन करता था और एक वीडियो गेम के बारे में पूछता था है कौन ये? उनका नाम जे से जनार्धन, नहीं नहीं जो, जोन, जॉनी नाम था उसका जॉनी? तो जॉनी का नमबर तो होगा ना तुम्हारे पार? हाँ सर, नमबर दिया तो था और कहा था कि उस वीडियो गेम के बारे में अगर कुछ भी पता चले तो फोन करके बता दे क्या-क्या नमबर है उनका? 11-517-92517 जॉनी का नमबर तो बंदा रहे सर बंदा रहे? जॉनी किस वीडियो गेम प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी चाहता था? सर, नए प्रोजेक्ट के बारे में संदू साब और मोहन जी को ही पता होता था संदू साब तो नहीं रहे मोहन कुमार से मिलना पड़ेगा आज तक इत्मा मुश्किल सामें मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा पितनी बगवान किस बात की परीशा ले रहे? किसी तरह ये समेह निकाज़े बास सर, आपका फोन तुमने फोन क्यों आउन किया? तुम्हा ते बाग को ठीक है? सारी सार, मैं बहुत देर से कोशिश कर रहा था और आपका फोन स्विच अफ हो ही नहीं रहा है फोन नहीं है, मुशी ही बता ही है तुम जो यहां से, जाओ ओके से हो, तुने कोई आवाज सुनी हाँ मैने सुनी, उदर से सुनी तु रूख यहीं पर, मैं जा कर आता हूँ तुम नहीं झाल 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 झा गोलियों किया वास? मुझे मानने तो नहीं आगिया विजुद। Sir! Sir! अंद करो तुम आड़ी इव गोलियों कैसे आड़ी? Sir, आप क्या करें? CID काफ़न करो, जिल्दी निगा! Sir, मैं भी यह चुप रहा है यहां भी को छुप रहा है इतना बड़ा देले जोयां से! समझें यही चिप्ताने दो, Sir! Sir, वो मादा लेगा! Sir, guards! यह तो मर चुक है? Sir, इनकी भी मौत बिल्कुल ऐसे हुई है जैसे संदू के हुए कि Sir, कहीं उस खुनी ने मोहन को कुछ करना दिया Michael, ambulance बिलाओ जल्दी Hey! Hey! मौटा उदारो अपना Sir! क्या हुआ? कमरे में, कमरे में! Sir, यह तो हमें तेह रहा है यह किस लूम के नो सकता है पर कहा चलागे है मौटा चलागे है चलागे चलागे थे दर के मारे भाग तो नहीं है। सलसात अंगर जाने कोना मुझे। दूसे कॉन पजाएगा, तो दूसे बताहिए? यहां कॉन? इसां कहुत? विधूद, विधूद, मुझे जाने दीजे। विधूद, विधूद, कि विधूद! विधूद, विधूद! पर यह नहीं पता है कि संदू निया उसका स्टूडियो खरीदने के बाद उसके सारे करमचारियों को बार को निकल दिया यह अईसी क्या बजयते है कुछ मालो में आपका क्या बात है संदू शाथ क्या बिजनसमें वाला दिमाग आपके अपके हम इतने कम पैसो में ऐसी डील इस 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 इंसन तुम्हें इस वक्ति हम और जबान संभाल के बाद करो मैंने तुम्हें कोई दोखा निए लिया मैंने क्या ओफिस, ये कंप्यूटर, ये फरनीचर और तुम्हें दोखे से मेरे सारे आइडियस इन गॉषप चुरा लिये जिन पर मैं सालों से राज दिनेक करके मेहनत कर रहा था बार बार मेरे उपर ये इन्जाम मत लगाओ मैंने तुम्हारे आइडियस चोरी नहीं की बल्कि मैंने तुम्हारे आइडियस खरी दें, तुमने वह कॉंट्रैक्ट ठीक से पड़ा नहीं क्या, देख अपनी क्लॉस, पेज नंबर 5, क्लॉस नंबर 331 में साफ साफ दिखा है कि मैंने सिर्फ तुम्हारा ओफिस नहीं खरीदा, बल्कि मैंने तुम्हारे सारे तुम्हारे जाओ, और दुबारा ये ऑफिस के पास नहीं दिखना चाहिए, ये बिजनिस जील तुझे पॉट में ही पड़ेगी, आद अद अब जैसे में आपको बताया, मैंने सिर्फ उस कंपनी में पैसा लगा था, उसकी कागजाद माने एक बार भी भी पड़े, सर हो स पहली बार सुनो, कौन ही ये जाओनी सूरज की कंपनी में काम करने वाला एक पुराना करमचारी है, जो आपके अनिमेशन स्टूडियो में अकसर फोन करता था, किसी वीडियो गेम प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए, तो बताये आखिर ऐसा कौन सा वीडियो गेम जिसके बारे मैं जानना जानना जानी के लिए इतना जरूरी है, ये वह ही वीडियो के एम प्रोजेक्ट है, जिस पर विद्ध वाली सूपर-Hero फिल्मात आ रहे थे है, ओ, ये बात है, लगता है खोनी चाहता नहीं कि आपकी ये फिल्म रिलीज हो, सर लेकिन ये फिल्म र मारे हातों से, सर मॉबाइल कंपनी से जानी के कॉलिटेस मिल गए, जानी का फोन आखरी बार बंद हुआ, शास्त्री नगर में, सर जिन काम करो, अपने खबरियों से कहो, पता लगाएं इस जानी के बारे में ये जरूर इस शास्त्री नगर के आसपास ही रहता होगा, ठीक जानी के बारे में पूरी पुष्टाश करो, पता चल जाएगा ये जानी, कौन सा खेल खेल रहा है असली जिन्दगी में? सर आप लोग वीडियो गेम खेलने हैं क्या? ये नहीं, हैसी कोई बात नहीं, हम लोग C.I.D. से, मुष्टाश करनी C.I.D. से? जॉनी नाम के आदमी को जानते हैं आप? जॉनी? कल आपके इस वीडियो पर्लर में आया था, साथ बज़े शाम को सर यहां तो बहुत सारी लोग आते हैं गेम खेलने लेकिन नाम से जान पारना बहुत मुश्किल है, सर जो हो सकता है वो जॉनी को ये गेम का डीलर हो, वीडियो गेम पेशता हो अंकल, क्या आप जॉनी अंकल के बारे में बात कर देऊ? आप मटा पर ये जॉनी अंकल एनिमेशन कंपणी में काम करते थी इतना तो पता नहीं पर हां उनके पास एक से वीडियो गेम है कल शाम साथ बज़ेवा थे यहां पे और उन्हों ने हमें कारेसिंग वाली गेम में हरा भी दिया इसका मतलब जॉनी अंकल से आप लों की बहुत गहरी दोस्ती अंकल, पहले हम उन्हीं के दुकान पे तो जाते थे गेम्स खिलने उनकी वीडियो गेम्स के दुकान है हाज वाला नगर में थी पर अजानक उन्हों ने बन कर दी पता नहीं क्यों पर अब हम कभी-कभी उनके घर चले जाते हैं उनके साथ गेम्स किलने अच बिटे यह बताओ के यह जॉनी अंकल का गर का है सद दर्वाजे पे तो ताला लगा हुआ है लगता है जॉनी को महारे आने का अंदेशा हो गया था इसले पहले नोदो ग्यारा होंगा एक मिलिट अंदर से कुछ आवास आ रही है इसका बतलब यह अंदर शिपके बेठा हो और हमें गुब्रा करने के लिए इसने ताला लगा है भायो देखे देखो पीछे कोई रास्ता है क्या करके पीछे तो और कोई रास्ता नहीं है रास्ता बेलिया जायका कब अभी वी गरम है इसका मतलब यह कोई साथ यह देखे विट्यूप की कपड़ है बेल खतम तेरा अहायका अहाय पुर्क बल विद्यूप के तुमें संदू का खूण क्यो किया मैंने कौई खुण नहीं किया फिर विद्यूप के कपड़े तुम्हारे घर में क्या कर रहे तरजर मेही दूज जरम दिया है विद्यूपको मेरी और सूराइफ्साब की मेहनत का ही तो नतिजा है यह जो तो यसलिए तुम उस एनिमेशन स्टूडियो में बार बार फोन किया करते थे और तुमारी मेहनत का फ़ल जब तुम्हें नहीं मिला संदू और मोहन को मिला तो तुमने बदला लेने के धांदी हां मेरी उबर और तबियत को देखकर आपको यह लगता है कि मैं किसी का खुन कर सकता हूँ अगर तुम निदोश हो तो दर्माजी के बाहर तारा क्यों लगाए और वो विडियो पार्लर गेम का वो क्यों बंद किया तुम्हें मुझे पता था साहब के संदू का खुन के बाद सियेडी और पूलिस जरू देरी पूश्टाज करेगी मैं अपने कुछ आखरी दिन शांती से भीता ना चाहता हूँ बस देखो विद्यूत की बात का बदला सिर्फ दो ही लोग ले सकते थे एक तुम और दूसरा सूरज सूरज मर चुका है बचे हो सिर्फ तुम शायद यह भी हो सकता है कि संदू का कोई और दूश्मन हो सूरज के मौत के बारे में तुम्हारा क्या खैल है वो एक एकसिडेंट था या फिर सोची समझी साचेश माप करना, इसके बारे में मैं कुछ नहीं जानता तो फिर कोई ऐसा आदमी, जो सूरज को अच्छी तरह से जानता हो आप उसकी पत्नी से मिल लीजी पत्नी से मिल चुके, तुम ये बताओ के कोई ऐसा आदमी है जो सूरज की बहुत परवा करता था नहीं, और कोई साथ ही तो ध्यान में नहीं है, पर हाँ, वो कभी कुरियर करवाया करते थे मुझसे, ड्रेसिज कभी किताबे भीजवाया करते थे. अचाहिए कुरियर कहां भीजवाते थे अड्रेस, किसके नाम पे कुछ बता है अपको? हाँ, श्यामनगर के अड्रेस पर श्यामनगर के अड्रेस पर कुरियर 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 कुर मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, यह सूरज जी है, यहां अक्सर आया करते थे, गंटों बैट कर बच्चों से बाते करना, उन्हें कानिया सुनाना, बच्चों को भी उनसे बहुत लगा हुआ था अच्छी यह ऐसा कोई खास बच्चा जिससे सूरज जी को बहुत लगा हूँ, जिसके लिए वो कुरियर बगरा भेजा करते थे आप शायद जॉनिता के बात कर रहे हैं जॉनिता? जी, सुरज जी उससे इतना प्यार करते थे, जैसे कोई अपनी सगी भेहन से करता हो और यहां तक कि उसकी इंजिनिन की पढ़ाई के लिए भी वो ही कर्चा किया करते थे उनकी मौत के बात तो विचार है कि पढ़ाई जैसे बंसी हो गई अच्छे इस जॉनिता का नंबर या एड्रस तो होगा आपके पास एड्रस और नंबर तो नहीं है और उनकी मौत के बाद तो वो पता नहीं कहा चले गई लेकिन कुछ पुरानी तज़्वीर तो होगी आपके बास देखे यहां चेह मेंने पहले आग लग देई थी उसी आग में सारे अल्बम जल चुके है चीके, थाक्यो किसी भी हाल में इस जॉनिता तक जल से जल पहुँचना होगा सर, इस देश के लोग यही मानते हैं कि C.I.D. सिर्फ ए ब्यूरो नहीं है इंसाफ का मंदिर है यहां कभी भी किसी बेगुना के साथ कुछ गलत नहीं होगा तो आप मेरे साथ जुन क्यों कर रहे हैं, सर सर, आप इस N.O.C. पे साइं नहीं करेंगे तो मेरी फिल्म रिलीज नहीं होगी सर, क्रोडों रुपया लगा है, मेरा अगर टाइम पर रिलीज नहीं होगी, तो नुकसान हो जागा, सर मैं बरबाद हो जाओँ हूँ, प्लीज साइं कादीजे सर, प्लीज ठीक है सर ठीक है, फुश सर, थेंग यू सो मज़ सर, मैं बता नहीं सकता, मैं कितना खुश हुश हुश मैं मिठाई नहीं लाया बदा, मैं अपने हाथों से मिठाई कि लाता आप सबको इसकी कोई जरुवत नहीं है, थोड़ी सी खुशी तो आप अपने फिल्म के हिट होने के लिए उचा करके, मिठाई तो आम बाद में भी खा लें अगर फिल्म हिट होई, तो बिठा ही नहीं, एक आलिशान पाटी होगी लेकिन उससे पहले आप सबको फिल्म के प्रिम्यर पर आना पड़ेगा, प्लीज प्रिम्यर? सर मैं जानता हूँ आप लोग बिजी हैं, सिर्फ दो गंटे की पातसा फिल्म बहुत अच्य बनी है, और आप इंजॉय करेंगे, प्लीज ठीक है, और हाँ, फिल्म के प्रिम्यर के लिए आपको कॉस्ट्यूम की जरुएत पड़ेगी तो मैं आपको भी बिजवाद हूँगा कॉस्ट्यूम, हमारे लिए हाँ, एक्चली फोड़ी अलेक तरेके को प्रिम्यर है, जिसमें सब लोग डिफरेंट कॉस्ट्यूम स्पहम कराएंगे, आप लोग को भी जही होगा ठीक है हम, बिज जेते हैं, लेकिनेक शर्त है जी, हम लोग तुमारे फिल्म की प्रिम्यर में आ रहे हैं ये पात, किसी को भी पता नहीं चलनी चाहिए मीडिया को तो बिलकुल ही नहीं समझेया ये सर, मैं समझ सकता हूँ, किसी को कुछ भी पतानी चलेगा धिंक्यू सर अब लोग जाने के लिए हाँ, सचीन, विद्युद के लिए ये विद्युद जरूर फिल्म की प्रिम्यर में आएगा मोहन के साथ अपना हिसाब पूरा करने के लिए इससे पहले कि वो अपना निशाना सादे वो हमारे चुनूल में होगा अरे सचीन सर, आप क्या लग रहे हो सर आपकी कॉस्टुम क्या घजब की है पकर पता नहीं, पहचान मनी आ रहा सर कौन हो आप पहचानो, पहचानो कौन अरे हाँ करेक सुर करेक मुझे बता ही न, मैं कैसा लग रहा ह। मेरा सूट कैसा है, मेरा मास्क कैसा है पंकर्ज, तुम भी किसी ऐसे राजजी के राजकुमार लग रहे हैं जो आप तक ढूना नहीं है पंकर्ज, तुम कैसे दिखते हो, यह मैं तुम्हें बाद में केस कातम होने के बाद पता हूंगा तिलाल अब नमास लगा लो विद्धियोदाक्स पास नो सकता है, समझे? सर, सॉरी सर, मृम रिली सॉरी सर मयोर, बी अलर्ट, चारतरफ नज़र दोडाते रो जेवंती कहीं पर दिखा हो? नहीं सर, अभी तक कोई ऐसा इंसान नहीं दिखा जिसपे शक्किया जा सके जो कन नहीं रहना सर, सचिन, अभी तक कोई दिखाई जीती है, सर आने के लिए बहुत बहुत धने बादे अरे, महान जी आपनी बुलाया और हम नहीं आएंगे आपकी बिच्प के बेचालो होने वाली? बस तक तक आपकोछ खा भी सकते हैं? अचा नहीं, थैंक यू बड़ाएंगे नहीं थैंक यू बड़ाएंगे यह थैंक वेर बाट्श एज़ में महान सर, इस थरभाई प्लीज प्लीज यह तर लटीन नहीं यह मन मने कुछ खेट आप तो तो अज़ी नान दाता ए ए ऐसी अज़ाएंगे कुछ और है गेर लो इनको कुछ और है उदर प्लीज सर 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 विचुष का रहाएंगे सर यहीं के अटाबए बचाओ तुम ठीक नहीं कर रहे हो अपने आपको CID के हवाले करतो मिस्टर सूपर हीरो तीरा खेल खत्म तुम आपको CID करते हैं तरह इसका चेरा तो देखे है सर में उनकी सेक्रेटरी सोना ली सोना ली? और क्यो निता? जाती कहा है सूर अची और मैं हमेशा इमेल के जरीए एक दूरसे से बात किया करते थे उन्हें अपने वीडियो गेम के प्रजेक्ट पर बहुत बरुसा था उन्हें पूरा यकिन था कि ये वीडियो गेम ना सिर्फ इस दुनिया का सबसे बहतरिन वीडियो गेम होगा बलकि पूरी दुनिया उसे पसंद करेगी जैसे ही तुम्हें पता चला कि मोहन और संधू ने सूरज को दोखा दिया उसे वीडियो गेम की आईडिया खरीद ली तो तुमने उन दोनों को मारने का सूच है हाँ इनी दोनों की वज़े से सूरज ची की सारे सपने पानी में फिर गए और फिर सूरज ची के मौत के बाद मुझे अपने पढ़ाई पीच में इस शोड़ने पड़ी और इसलिए तुमने सोचा कि जिस आदमी से बदला लेना है क्यो ना उसी की सेक्रेटरी बन जाओ हाँ फिर मैं संदू की सेक्रेटरी बनी लेवोरिटरी में आग भी तुमने ही लगाई हाँ और चान बूच के मैंने इस फिल्म के एक रपकॉपी बचा के रखी थी इन दोनों को मानने से पहले मैं इनके साथ थोड़ा खेलना चाहते थी बहुत दुख दे इन दोनों ने मजे वही दुख मैं उन्हें महसूस कराना चाहते थी जिस विद्यूत को सूरज ने अपने दिमाद से इतने प्यार से जनम दिया दुनिया का मनोरंजन करनी की थी उसे ही विद्यूत को तुमने अपना हत्यार बना दिया विद्युद के फाइबर बॉड़ी में तुम ही थी ना? हाँ सुनाली, आरी तैयारियां हो गई है हाँ सर, आप एनाउंस्पेंट कर दीजे तुमने अपने यूतों में भी स्प्रिंग लगवाई थी दिवारों को फानने के दिये और तो और मोहन कुमार के बंगले की छट से हमें कुछ होक्स मिले ये देखे सर, ये होक्स वर ये फारनस के जरी उड़रा था हमें मालूम था कि फिल्म के प्रीमियर में तुम वही पैत्रा अपनाओगी वगर हमने पूरी तैयारी करके रखी थी सोना ली इर्फ जोनिता दुनिया को दोखा दे सकती हो सी आईडिय को कभी नहीं हमें ये भी मालूम है कि मोहन के सेल फोन के साथ तुमने छेड़खानी की थी हाँ और मोहन के फोन में मैंने एक ऐसा वाइरस जाला था जिसे फोन तो सुच ओन है बगर फिर भी हर बर सुच ओफ बताता था काश ये दिमाग किसी अच्छे काम के लिए लगा थी तो देखा इस बदले की आग ने तुम्हें कहां से कहां पहुचा दिया जेल की सलाखों के पीछे जिंदगी भर के लिए तुम्हें तो शायद आसी भी हो सकती है हुच खूच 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 दुम्हें क्था खूच खूच कि अच्छ फूच खूच खूच।